नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब। जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, एमटीएस और हवलदार 2022 का एग्ज़ाम भी हो चुका और उसका आंसर की भी आ चुका है और आप लोगों को पता चल चुका है कि आपका कितना सही हुआ, कितना गलत हुआ, आपका रॉ स्कोर कितना आ रहा है वो आपको पता चल चुका है, है ना। और अब आपका स्कोर डिपेंड करेगा कि नॉर्मलाइजेशन में कितना आपका स्कोर इंक्रीज करता है या फिर नहीं, है ना। आपका रिजल्ट आने में और नहीं आने में नॉर्मलाइजेशन का भी बहुत बड़ा हाथ होता है। ओके, तो दोस्तों आज आपको बताएंगे कि आपका स्कोर कितना तक आ रहा है, आपका रॉ स्कोर, तो आपका रिजल्ट आने का चांस है, आपका एमटीएस में फाइनल सिलेक्शन होने का आपका चांस है। आज आपको बताएंगे, आपको एक आइडिया देंगे कि आपका स्कोर इतना तक आ रहा है तो आप होप रख सकते हैं, उम्मीद कर सकते हैं कि आपका रिजल्ट आ सकता है। ओके दोस्तों, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि अभी एमटीएस और हवलदार 2021 का ही फाइनल रिजल्ट आया है और अब एमटीएस और हवलदार 2022 का रिजल्ट आने वाला है, है ना। हालांकि हवलदार में आगे फिजिकल भी होगा, लेकिन एमटीएस में अब आगे कुछ भी होने वाला नहीं है। ओके तो दोस्तों आइए हम लोग एक एक करके अच्छा से देखते हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि एमटीएस 2021 में उनचालीस सौ के आसपास वैकेंसी था, यानी कि आप लोग कह सकते हैं कि 4000 के आसपास वैकेंसी था। लेकिन इस बार एमटीएस 2022 में टोटल जो एमटीएस का वैकेंसी है वो 12000 के आसपास है, यानी कि 2021 से तीन गुना एमटीएस का वैकेंसी है। ओके, हालांकि हवलदार में इस बार ज़्यादा वैकेंसी नहीं है, 2021 में 3600 के आसपास वैकेंसी था, लेकिन इस बार हवलदार में ओनली 500 के आसपास ही वैकेंसी है, है ना। तो इस बार एमटीएस में ज़्यादा चांस है और एक वीडियो लाएंगे, आपको ये भी बता देंगे कि आपका रिजल्ट अभी एमटीएस में आ सकता है या फिर हवलदार में आ सकता है, तो आगे क्या होने वाला है उस पर भी आपको एक वीडियो ला के क्लियर कर देंगे। ओके, और दोस्तों हम लोग ये भी उम्मीद कर सकते हैं कि रिजल्ट आने से पहले एमटीएस और हवलदार का वैकेंसी इंक्रीज भी हो सकता है, है ना। जैसे एमटीएस का 12,000 है तो इंक्रीज होके 14 से 15,000 हो जाए तो और अच्छी बात होगी, है ना। तो देखते हैं आगे क्या होता है, लेकिन जो भी वैकेंसी है 12,000 अच्छा खासा वैकेंसी है जो आपके सिलेक्शन में बहुत हेल्प करेगा, है ना। और ये दोस्तों फाइनल कट ऑफ है एमटीएस 2021 का। और 2021 में क्या था कि आउट ऑफ 100 पे फाइनल कट ऑफ निकाला गया था, फाइनल सिलेक्शन हुआ था। लेकिन इस बार क्या हुआ है दोस्तों कि रीजनिंग और मैथ का स्कोर मेरिट में ऐड नहीं किया जाएगा, है ना। सिर्फ इंग्लिश और जीके के स्कोर के आधार पर ही मेरिट बनाया जाएगा। तो आप लोग अच्छे से समझ लें कि आपका स्कोर यदि इसके आसपास है तो आप बिल्कुल उम्मीद रख सकते हैं। और इसके अलावे दोस्तों आपका सिलेक्शन इस बात पे भी डिपेंड करता है कि आप कितना प्रेफरेंस भरे हैं अप्लाई करते टाइम। आप यदि अप्लाई करते टाइम कोई गलती कर दिए होंगे, आप सिर्फ एक दो प्रेफरेंस भर के उसके बाद कट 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 कर दिए होंगे, तो सिर्फ आपका जो उम्मीद रहेगा, आपका जो चांस रहेगा, इसी दोनों स्टेट का कट ऑफ आप यदि क्लियर करते हैं तभी आपका जॉब हो पाएगा। बाकी किसी भी स्टेट के कट ऑफ से आपका कोई मतलब नहीं होगा। आप जितना स्टेट प्रेफरेंस दिए होंगे वो सभी में आपका चांस रहेगा। अब आप लोग देखें कि आप लोग कितना स्टेट प्रेफरेंस अप्लाई के टाइम दिए थे। ओके, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि चंडीगढ़ में टोटल 5 ही वैकेंसी था एमटीएस 2021 में, तो इसका जो कट ऑफ गया था वो 92 के आसपास गया था final cut off E W S का, और जनरल का आप लोग देख सकते हैं कि 94 के आसपास गया था, है ना। और आप एक बात को मानेंगे दोस्तों कि एमटीएस में जो स्कोरिंग पार्ट होता है वो मैथ और रीजनिंग ही होता है, जिसमें मैथ और रीजनिंग को मिला के 45 से 50 स्कोर आसानी से कैंडिडेट करते थे। ये एमटीएस का असलियत था कि मैथ और रीजनिंग मिला के कैंडिडेट अच्छा खासा स्कोर ला लेते थे। उनका जो थोड़ा कम स्कोर आता था वो इंग्लिश और जीके में, जिसका इंग्लिश में अच्छा स्कोर आता था उसका जीके में अच्छा स्कोर नहीं आ पाता था, जिसका जीके में अच्छा स्कोर आ जाता था उसका इंग्लिश में अच्छा स्कोर नहीं आता था। तो यही एमटीएस में अधिकतर कैंडिडेट का हाल होता है। तो आप लोग ये समझ लें कि इंग्लिश और जीके का जो एवरेज स्कोर होगा उसी के आधार पे कट ऑफ होगा, ज़्यादा हाई कट ऑफ नहीं जाने वाली है ना। एक एग्जाम्पल समझा देते हैं। ये आप जो 92 देख रहे हैं ये नॉर्मलाइज्ड है, आप इसको मान सकते हैं कि कैंडिडेट 90 स्कोर तक लाया होगा। ओके, इसमें से 45 से 50 तक उसका मैथ और रीजनिंग का स्कोर होगा। और अब आपका बच्चा इंग्लिश और जीके का पेपर, तो उसमें आप कह सकते हैं कि वह 40 के आसपास स्कोर लाया होगा दोनों मिला के, है ना। अभी तो एक क्वेश्चन पे 3 नंबर दिया जा रहा है, तो 40 कहने का अर्थ हुआ 120, है ना। यानी कि 120 तक स्कोर यदि आपका है तो आप कन्फर्म रह सकते हैं कि आपका रिजल्ट एकदम आएगा ही आएगा। और ये 120 क्या है कि जहाँ कम वैकेंसी होगा वहाँ पे यदि आपका स्कोर अभी 120 आ रहा है तो आप फाइनल सिलेक्शन का उम्मीद बिल्कुल रख सकते हैं जहाँ पे वैकेंसी कम है। तो आपसे हम यही कहेंगे कि यदि आपका 40 तक सही है इंग्लिश और जीके मिला के, तो आप निश्चिंत रहें कि आपका रिजल्ट एकदम आएगा। आप यदि कम भी स्टेट प्रेफरेंस दिए होंगे तब भी आपका रिजल्ट बिल्कुल आएगा। समझ में आ गया दोस्तों। और जहाँ पे वैकेंसी ज़्यादा होगा वहाँ पे चांस भी ज़्यादा होगा। समझ में आ गया दोस्तों। और आप यदि ज़्यादा से ज़्यादा स्टेट प्रेफरेंस दिए होंगे जहाँ पे कट ऑफ कम जाती है, यदि वहाँ पे आपका स्कोर यदि 35 के आसपास भी आ रहा है, यानी कि 35 कहने का अर्थ हुआ 105, है ना, यदि आपका स्कोर 105 के आसपास भी आ रहा है तो आप निश्चिंत रहेंगे कि आपका रिजल्ट आ सकता है, एमटीएस में आपका फाइनल सिलेक्शन हो सकता है। और ये 105 हम यूआर और ईडब्ल्यूएस का बात कर रहे हैं। आप यदि ओबीसी हैं तो ओबीसी का भी कट ऑफ यूआर और ईडब्ल्यूएस के आसपास ही रहता है, है ना। आप भी इतना ही मान सकते हैं। आप यदि एससी एसटी हैं तो आप इससे 5 से 6 नंबर कम मान सकते हैं, उसमें आपका सिलेक्शन हो सकता है, है ना। आप यदि एक्स सर्विसमैन हैं और आपका अभी 75 से 80 स्कोर आ रहा है तब भी आपका रिजल्ट आने का चांस बिल्कुल रहेगा। ओके, और यदि आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टेट प्रेफरेंस दिए होंगे तो आपका चांस ज़्यादा से ज़्यादा रहेगा, है ना। मान लीजिए कि आप सिर्फ दिल्ली का स्टेट प्रेफरेंस देके और उसके बाद आप कट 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 कर दिए होंगे तो आपका चांस सिर्फ दिल्ली में ही रहेगा। समझ में आ गया दोस्तों।
और यदि आप दिल्ली का कट ऑफ क्लियर करेंगे तभी आपका जॉब हो पाएगा। आप यदि दिल्ली का कट ऑफ क्लियर नहीं करते हैं तो फिर आपका रिजल्ट नहीं आएगा। आप मान लीजिए कि दिल्ली का भी प्रेफरेंस दिए होंगे, राजस्थान का भी दिए होंगे, उत्तराखंड का भी दिए होंगे, बिहार का भी दिए होंगे, उत्तर प्रदेश का भी दिए होंगे, अंडमान का भी दिए होंगे, झारखंड का भी दिए होंगे, ओडिशा का भी दिए होंगे, वेस्ट बंगाल का भी दिए होंगे, आप अरुणाचल प्रदेश का भी दिए होंगे, असम का भी दिए होंगे, आप मणिपुर का भी दिए होंगे, मेघालय का भी दिए होंगे, नागालैंड, त्रिपुरा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, यानी कहने का मतलब है जितना भी स्टेट प्रेफरेंस था आप ऑल टू ऑल भरे होंगे तो सभी स्टेट में आपका चांस रहेगा। आप किसी भी स्टेट का कट ऑफ यदि क्लियर कर लेते हैं तो, तो आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा, है ना। अब किस तरह से आपका प्रेफरेंस चेक किया जाता है, आपका सिलेक्शन होता है, उसके रिगार्डिंग भी वीडियो बहुत सारा पहले दिए हुए हैं, आपको समझाए हुए हैं। यदि आपको कन्फ्यूजन है तो आप इसी तीन एग्जाम्पल से अच्छा से समझ लीजिए। मान लीजिए कि आप पहला प्रेफरेंस मध्य प्रदेश दिए होंगे, दूसरा प्रेफरेंस आप गोवा दिए होंगे और तीसरा प्रेफरेंस आप गुजरात दिए होंगे। समझ में आ गया? आपको एक दो तीन प्रेफरेंस से आपको समझा देना है। मान लीजिए कि आप मध्य प्रदेश का कट ऑफ क्लियर नहीं किए, यानी कि आप पहला प्रेफरेंस का आप कट ऑफ क्लियर नहीं किए तो मध्य प्रदेश में कोई चांस नहीं रहेगा। ओके, इसके बाद देखा जाएगा कि आपका सेकंड प्रेफरेंस क्या है, यानी कि आपका गोवा था तो आप गोवा का कट ऑफ क्लियर किए हैं या नहीं किए हैं। देखा जाएगा कि आप गोवा का भी कट ऑफ क्लियर नहीं किए हैं तो फिर गोवा में भी आपका चांस नहीं रहेगा। इसके बाद देखा जाएगा कि आपका थर्ड प्रेफरेंस क्या है, तो देखा जाएगा कि गुजरात में आप कट ऑफ क्लियर कर चुके हैं तो गुजरात में आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा और गुजरात में आपका पोस्टिंग हो जाएगा। समझ में आ गया दोस्तों? यदि आप गुजरात का भी फाइनल कट ऑफ क्लियर नहीं करेंगे तो गुजरात में भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा। आप यदि तीन ही प्रेफरेंस दे के छोड़ दिए होंगे, बाकी कट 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 कर दिए होंगे तो आप रेस से बाहर हो गए। समझ में आ गया? यदि आप चौथा, पांचवा, छठा, आप एकदम लास्ट तक जितना प्रेफरेंस था उतना आप दिए होंगे तो एक एक करके ऑल टू ऑल प्रेफरेंस देखा जाएगा। और अब बहुत सारे दोस्त लोग ये बोलेंगे कि मान लीजिए कि हम पहला प्रेफरेंस का ही कट ऑफ क्लियर कर लेंगे तो क्या होगा, तो आपका इसी प्रेफरेंस में जॉब हो जाएगा, बाकी का कट ऑफ नहीं देखा जाएगा कि आप क्या-क्या प्रेफरेंस दिए हैं। आप यदि पहला का ही कट ऑफ क्लियर कर लेते हैं तो आपका जॉब यहीं पे हो जाएगा, बाकी से कोई मतलब नहीं रखा जाएगा। समझ में आ गया ना? तो यही स्टेट प्रेफरेंस का खेला होता है SSC MTS में। ओके, तो अब आप जानें कि आप कितना स्टेट प्रेफरेंस भरे हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कहीं पे कट ऑफ कम है, कहीं पे ज़्यादा है और इससे तीन गुना वैकेंसी इस बार है तो कट ऑफ और कम ही रहेगी। ओके, इसलिए आपको हम एक मिनिमम कट ऑफ बता दिए हैं कि 35 आपका यदि सही है, यानी कि एक सौ पाँच, एक सौ पाँच तक आपका स्कोर यदि आ रहा है तो आप एकदम निश्चिंत रहें। कुछ बातें नॉर्मलाइजेशन पे भी डिपेंड करेगा कि आपका स्कोर कितना इंक्रीज करता है। ओके, तो दोस्तों आप लोग एक नज़र अच्छा से देख लें कि किस किस स्टेट का कितना कितना कट ऑफ गया है एमटीएस में फाइनल कट ऑफ। ओके, आप लोग अच्छा से एक नज़र देख लें। ओके, आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि जो लोग ऑल इंडिया कोड 72 भर के छोड़ देते हैं वहाँ पे कितना ज़्यादा कट ऑफ जा रहा है। ओनली 4 वैकेंसी ही था 2021 में। बहुत सारे दोस्त लोग क्या करते हैं कि सिर्फ कोड 72 डाल दिए, इसका अर्थ है कि वो ऑल इंडिया एमटीएस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो गए और बाकी जो cut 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 कर देते हैं कि ऑल टू ऑल डालने का क्या फ़ायदा, सिर्फ कोड 72 भर दो बस छोड़ दो। तो ऐसा नहीं होता है, ये एक अलग से ही प्रेफरेंस होता है जिसमें औरों की तरह कुछ वैकेंसी होता है। ओके, तो यदि आप ये गलती किए हैं कि MTS all India code 72 डाल के ही छोड़ दिए हैं तो फिर आपके लिए बहुत दिक्कत हो जाएगी। यदि आप इसका कट ऑफ क्लियर करेंगे तभी आपका जॉब हो पाएगा, वरना नहीं हो पाएगा। किसी भी स्टेट के कट ऑफ से आपका कोई मतलब नहीं है। ओके, अब आप लोग देखें कि किस तरह से आप स्टेट प्रेफरेंस दिए थे। ओके, तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं तक रहने देते हैं। आपके मन में यदि कोई क्वेश्चन है, यदि कोई डाउट है तो कमेंट्स करें, रिप्लाई देने का कोशिश करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा खासा नई वीडियो लेके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।